नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिंस सैनी आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल लर्न एंड ग्रो में। आज हम बात करेंगे force due to continuous charge distribution, यानी कि जो Continuous Charge Distribution है उसके कारण से जो फोर्स प्रोड्यूस होती है वो क्या होती है, उसका रिलेशन हम देखेंगे। तो इससे पहले हम जान चुके हैं कि जो Continuous Charge Distribution है वो होता क्या है। मान लीजिए एक आपने मेटल कंडक्टर रॉड ले ली, उसके ऊपर अगर चार्ज डिस्ट्रीब्यूट होता है तो वो इस तरह से कंटिन्यूअसली होता है, यानी कि इनके बीच में अगर हम प्रिसाइज लोकेशन की भी बात करें, यानी कि मान लीजिए छोटा सा एरिया भी ले लें यहाँ पर, तो यहाँ पर अगर चार्जेस के बीच में आप गैप को देखेंगे भी तो वो बहुत ही माइन्यूट होता है, लगभग नेग्लिजिबल आप उसको कह सकते हैं। लेकिन डिस्क्रीट चार्जेस के अंदर क्या था कि जो गैप होता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है, और प्रिसाइज लोकेशन की बात करें तो इस तरह से अलग-अलग लोकेशन पे अलग-अलग चार्ज और जो हमारा गैप है इनके बीच में काफ़ी होता है। तो ये डिस्क्रीट चार्ज था हमारा, एक प्रिसाइज लोकेशन की बात करना और उनके बीच का जो गैप है उसकी बात करना, तो ये इम्प्रैक्टिकल वे हो जाता है जो हमने पहले डिस्कस किया था। इसलिए हम जो है एक स्मॉल एरिया चूज कर लेते हैं, चाहे वो सरफेस के लिए हो, चाहे वो लाइन के लिए हो, चाहे वो वॉल्यूम के लिए हो। तो उसी जो स्मॉल सरफेस हम लेते हैं या स्मॉल जो हम एरिया लेते हैं, तो उसी के अंदर हम चार्ज को फिर कैलकुलेट करते हैं, जो कि एक एवरेज चार्ज की तरह हमारा काम करता है, जो हम पिछले लेक्चर में सब कुछ डिस्कस कर चुके हैं। तो इसके अंदर भी हम क्या करते हैं, स्पेस के अंदर हम कुछ चार्ज ले लेते हैं। मान लीजिए इस तरह से कुछ चार्ज बिखरा हुआ है, तो ये हमने चार्ज ले लिया कि कुछ चार्ज बिखरा हुआ है यहाँ पर, और यहाँ पर हम ले लेते हैं कि ये एक्स है और ये वाई है और ये जेड एक्सिस है। इस तरह से हम कोऑर्डिनेट ले लेते हैं और एक Continuous Charge Distribution ले लेते हैं स्पेस के अंदर, जिसकी जो वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी है, यानी कि वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी की बात करेंगे वो रो है। तो वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी क्या होती है, रो हमने मान ली। अब यहाँ पर एक ओरिजिन हमने ले लिया और इस ओरिजिन से जैसे ये तो Continuous Charge Distribution है, और यहाँ पर एक हमने एक स्मॉल एलिमेंट मान लिया, कोई भी साइज ले लिया, कोई स्मॉल वॉल्यूम एलिमेंट मान लिया यहाँ पर इस तरह से। तो इसको जो है अगर हम ओरिजिन से देखें, मान लीजिए इसका जो पोजीशन वेक्टर है वो हम मान लेते हैं कि वो हमारा आर आई है, तो यहाँ से यहाँ तक का जो पोजीशन वेक्टर है आर आई है। इसी तरह से अगर हम बात करें कि या तो इसके इनसाइड या फिर यहाँ पर हमने एक पॉइंट माना है, जैसे कि हमने यहाँ कहा कि Continuous Charge Distribution है, वहाँ पर हमने एक स्मॉल एलिमेंट मान लिया और वहाँ पर एक पॉइंट मान लिया उसके अंदर कि जहाँ तक का ओरिजिन से लेकर उस पॉइंट तक का जो डिस्टेंस है या कहें कि जो पोजीशन वेक्टर है वो आर आई है, उसकी पोजीशन को स्पेसिफाई करने के लिए। अब कोई भी पॉइंट हम मान लेते हैं इसके इनसाइड या आउटसाइड, मान लीजिए कोई पॉइंट पी है, वो हम मान लेते हैं कि इसके आउटसाइड है, और इसका ओरिजिन से अगर हम पोजीशन वेक्टर देखें तो वो हम ले लेते हैं आर, तो हम इसको आर वेक्टर ले लेते हैं यहाँ से यहाँ तक इस पॉइंट पी का जो पोजीशन वेक्टर है, तो हमने एक पॉइंट मान लिया।
अब देखिए यहाँ से यहाँ तक, मान लीजिए अगर इस तरफ से हम डायरेक्टेड टुवर्ड्स पी करते हैं इस चार्ज एलिमेंट से, तो यहाँ से यहाँ तक हम मान लेते हैं कि ये जो है हमारा आर डैश है। ये जो डिस्टेंस है हमारा वो इस चार्ज जो एलिमेंट है और जो पॉइंट पी है इन दोनों के बीच का डिस्टेंस है, तो ये हमने आर डैश मान लिया। अब यहाँ पर हम देखिए कूलम लॉ का यूज करेंगे और जो हमारा हमने जो वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी का फॉर्मूला निकाला था उसका यूज करेंगे। वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी का फॉर्मूला क्या था? Rho equal to del Q by del V, यही हमारा फॉर्मूला था वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी का। अब, अब देखिए जो कूलम लॉ का अगर हम यूज करें तो फोर्स इस चार्ज एलिमेंट के कारण इस पी के ऊपर कितना फोर्स लगेगा तो वो हमें निकालना है। यानी कि यहाँ पर हमने इसको एक टेस्ट चार्ज लिया है, मान लीजिए क्यू नोट है, एक टेस्ट चार्ज हमने क्यू नोट लिया है कि इस चार्ज एलिमेंट के कारण अब इस क्यू नोट पर कितना फोर्स लगेगा तो वो हमें निकालना है। तो यहाँ पर अगर हम लिखें तो डी एफ, क्योंकि स्मॉल एलिमेंट हमने लिया है अभी तो डी एफ हम ले रहे हैं, उसके कारण से कितना फोर्स लगेगा, one by four pi epsilon O यही होता है। और जो टेस्ट चार्ज है और जो हमारा स्मॉल एलिमेंट चार्ज है वो कितना, जो हमने लिया वो डेल क्यू लिया था कि जो स्मॉल एलिमेंट चार्ज है वो डेल क्यू है हमारा। तो इन दोनों का प्रोडक्ट हो गया और इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है आर डैश, तो आर डैश का स्क्वायर हो गया, तो यहाँ पर ये हो जाएगा आर डैश का स्क्वायर। अब ये हमारे पास आ गया। उसके बाद इसके साथ हम अगर उसकी डायरेक्शन को स्पेसिफाई कर रहे हैं तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, आर डैश यूनिट वेक्टर, कि यहाँ से चार्ज एलिमेंट से ये पी की तरफ, ये हमने दिखाया कि डायरेक्टेड टुवर्ड्स इस तरफ है, ये डिस्टेंस है इसके और इसके बीच में, ये हमने डायरेक्शन दिखा दी, तो ये होगा। अब यहाँ पर देखिए जो डेल क्यू है, अगर आप यहाँ पे डेल क्यू की वैल्यू निकालते हैं तो वो आपके पास क्या आ जाएगी, rho del V, rho del V ये वैल्यू आ जाएगी और यहाँ पर आपको वही वैल्यू पुट कर देनी है। तो यहाँ पर आपके पास वैल्यू क्या आ जाएगी, one by four pi epsilon O Q naught और यहाँ पर आ जाएगी रो डेल वी, ये वैल्यू आ जाएगी। आर डैश का स्क्वायर है और आर डैश यूनिट वेक्टर यहाँ पर है। और यहाँ पर जो ये आर डैश है जो कि ये है, ये किसके बराबर होगा, यहाँ पर अगर हम देखें तो ये होगा हमारा आर माइनस आर आई के बराबर, यही होगा क्योंकि ये हमारा आर आई है, ये आर है, तो आर माइनस आर आई, तो आर डैश को जो है आप इसके बराबर लिख सकते हैं, तो ये इसके बराबर होगा। अब अगर हम यहाँ पर सुपर पोजिशन प्रिंसिपल को अप्लाई करते हैं, यानी कि यहाँ पे हमने एक स्मॉल एलिमेंट का चार्ज लिया जो कि डेल क्यू था और उसका पी पर जो है इफेक्ट निकाला कि कितनी फोर्स उसने लगाई, लेकिन यहाँ तो एक बहुत सारा जो वॉल्यूम में चार्ज बिखरा हुआ है, तो टोटल वॉल्यूम जितना भी चार्ज यहाँ पर बिखरा हुआ है उसके कारण से इस क्यू नोट चार्ज पे कितनी फोर्स लगेगी। यहाँ पर हमें क्या करना पड़ेगा, समेशन करना पड़ेगा। इसको हम ऐसे लिख लेते हैं Q naught by four pi epsilon naught और यहाँ पर समेशन और सारी वॉल्यूम के कारण, यानी कि जो आल डेल वी है, मान लीजिए कि आपने यहाँ पर एक डेल वी एलिमेंट ले लिया छोटा सा, फिर आपने एक और ले लिया, फिर आपने एक और ले लिया, फिर आपने एक और ले लिया, यानी कि जो सरफेस अगर हम देखें तो अलग अलग से जो है हमने वॉल्यूम जो है अलग अलग से लिए हैं यहाँ पर, तो अलग अलग जो है इस तरह से पॉइंट चेंज होता रहेगा हमारा, और वहां पर हम जो है वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी की वैल्यू भी जो है वो वेरी करेगी पॉइंट टू पॉइंट। तो अब हम सारा वॉल्यूम का ले लेते हैं कि इफेक्ट जो है इस पॉइंट P पर कितना पड़ेगा। तो हमने समेशन कर दिया ऑल डेल वी, जितने भी एलिमेंट आप स्मॉल वॉल्यूम को लेंगे, और यहाँ पर ये आ जाएगा rho del V by R dash का स्क्वायर, और यहाँ पर ये आ जाएगा आर डैश यूनिट वेक्टर। तो आपने समेशन कर दिया। अब अगर आप जो है पूरी वॉल्यूम का ले रहे हैं, पूरी वॉल्यूम जो हमारा यहाँ पर चार्ज बिखरा था और P के ऊपर, यानी कि जो P हमारा पोजीशन है, यानी कि जहां पर हमारा टेस्ट चार्ज क्यू नोट है, तो इसके ऊपर जो अगर टोटल फोर्स निकाल लें तो आप इसको कैसे लिख सकते हैं, आप इसको ऐसे लिख सकते हैं F इक्वल टू, यहाँ पर भी आप F लिख सकते हैं, तो F जो है इक्वल टू ये हमारा क्या आ जाएगा Q naught by four pi epsilon naught. एक तरह से आपने क्या कर दिया, इंटीग्रल कर दिया V के साथ जो टोटल वॉल्यूम है। तो यहाँ पर ये क्या आ जाएगा rho del V divide by R dash का स्क्वायर और आर डैश यूनिट वेक्टर ये आ जाएगा। तो ये जो है हमारा एक तरह का एक्सप्रेशन आ जाता है जो हमारा वॉल्यूम के अंदर ये चार्ज यहाँ पर बिखरा है और एक टेस्ट चार्ज के ऊपर कितनी ये फोर्स लगाएगा। इसके अंदर हमने प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन का भी यूज किया और कूलम लॉ का भी यूज किया है। अब ये तो हमने देखा कि एक अगर वॉल्यूम चार्ज अगर यहाँ पर है, इसी तरह से यहाँ पर कोई लाइन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज हो, जैसे मान लीजिए आपने तीन एक्सिस ले लें इस तरह से, और यहाँ पर कोई लाइन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज हो इस तरह से, कोई भी एक लाइन के अंदर डिस्ट्रीब्यूट हो, उसके कारण से आपको इस पी पॉइंट जो पी पोजीशन आपने ली है, मान लीजिए यहाँ पर लेंगे, इसी तरह से सेम पूरा प्रोसीजर होगा। तो यहाँ पर जो है पी पॉइंट पर आपने क्यू नोट चार्ज लिया, सेम सारी चीजें लेंगे। तो लाइन डिस्ट्रीब्यूशन के लिए यहाँ पर क्या होगा, सिर्फ जो ये रो डेल वी है, यहाँ पर रो डेल वी की जगह आपको सिर्फ क्या कर देना है, लैम्डा डेल एल कर देना है, ये पुट कर देना है सिर्फ, अगर आप लाइन डिस्ट्रीब्यूशन के लिए निकालते हैं। इसी तरह से अगर सरफेस डिस्ट्रीब्यूशन के लिए निकालते हैं तो रो डेल वी की जगह आपको क्या पुट कर देना है, सिग्मा डी एस पुट कर देना है। यानी कि इस तरह से जो है डेल एस कह सकते हैं आप कि ये पुट कर देना है तो रो डेल वी की जगह। तो इस तरह से लाइन डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, सरफेस डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज के लिए या वॉल्यूम डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज के लिए आप जो है फोर्स निकाल सकते हैं। और ये जो रिलेशन है इस तरह से ये तीनों के लिए हमारी काम आएगी। बस यहाँ पर ये जो चीजें हैं ये चेंज हो जाएगी, वॉल्यूम के लिए अलग, लाइन के लिए अलग और सरफेस के लिए, सरफेस डिस्ट्रीब्यूशन के लिए अलग। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल लर्न एंड ग्रो पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।